Hello everyone, me and my kitchen में आप सभी का स्वागत है। बहुत दिनों से मैं किचन में अपने नमकीन नमकीन कुछ चीज़ बना रही हूँ, तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मीठा। मैं बनाने जा रही हूँ caramel custard pudding. ये बहुत अच्छी लगती है खाने में, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इसे। इसके लिए सबसे पहले प्रोसेस है जो वो शुगर को कैरेमल करने का। तो मैंने लिया है फिफ्टी ग्राम के करीब शुगर। इसको मैंने एक चौड़े बर्तन में डाल दिया है। इस तरीके का चौड़ा बर्तन लें आप, नॉन स्टिक ही लें तो ज़्यादा अच्छा है। स्पैटुला की सहायता से उसको पूरे बर्तन में फैला देंगे। इस पूरे प्रोसेस के दौरान याद रखेंगे टेम्परेचर धीमे ही रखेंगे इसका। अब मैंने लिया है फिफ्टी ग्राम के करीब कस्टर्ड पाउडर, इतना ही मैं लूँगी मिल्क पाउडर, और मैंने लिया है दही थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार, आ, ये करीब तीन चम्मच के करीब है दही, और 150 फिफ्टी एम एल मिल्क है। अब इन सारी चीज़ों को हम आपस में मिक्स करेंगे। अभी मैंने चीनी नहीं डाली है, पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर मैं इसमें डालूँगी चीनी। आप चीनी का बेटर है पाउडर बना के डालें। मैंने 50 ग्राम के करीब ही शुगर लिया है। तो कस्टर्ड पाउडर, मिल्क पाउडर और चीनी, ये तीनों 50 ग्राम 50 ग्राम है, तो इसी रेशियो से आप ये बनाएंगे। और मिल्क लिया है मैंने 150 एम एल। तो ये देखिए कैरेमल, कैरेमल के लिए आप चीनी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। जितना ब्रॉड आपका पैन रहेगा जिसमें बनाना है आपको कैरेमल, उसको कवर करने के लिए उतनी ही चीनी की मात्रा आप बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने धीमी आंच पे पैन को रखा है। अब मैं लगातार चलाते हुए इसको मिक्स करूँगी आपस में। अब देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो गया है, वाइट से ब्राउन हो गया है। अभी और डार्क कलर आने वाला है इसका। जब ये अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएंगी चीनी तो ब्राउन कलर की हो जाएंगी। ये देखिए लगभग कैरेमल मेरा बन चुका है। अब ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। अब मैंने एक बड़े बर्तन में पानी रख दिया है। पानी इतना ही रखना है कि जिसमें ये मेरा स्टैंड डूबा रहे, ज़्यादा पानी हमें नहीं रखना है। ये कैरेमल मेरा तैयार हो गया है। अब जिसमें हमें पुडिंग डालनी है उसी बर्तन में हम ये कैरेमल डाल के फैला देंगे अच्छे तरीके से। बर्तन का जो बेस है उसमें चारों तरफ से ये कैरेमल अच्छे से लग जाए। तो अब मैंने जो ये लिक्विड तैयार कर रखा है सारे इंग्रेडिएंट्स का मिश्रण, अब मैं इसमें डाल दूँगी। धीरे धीरे डालें।
अब इस बर्तन को हमने उस बड़े बर्तन में जिसमें पानी बॉयल हो रहा है उसमें रख दिया। रख के इसको कवर कर देंगे। करीब इसको ट्वेंटी टू थर्टी मिनट लग जाते हैं बनने में। तो ये देखिए बन के रेडी है। अब मैं इसको एक प्लेट रखकर इसको पलट लूँगी। ध्यान रखें पलटते वक्त बहुत सावधानी से करें। ये देखिए कैरेमल की वजह से ऊपर कितना खूबसूरत कलर आया है और कैरेमल से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अभी मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ। ऊपर से देखिए कैरेमल की लेयर साइड में भी लगी हुई है। तो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, इसको कट करने से पहले याद रखें इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें तो ज़्यादा अच्छा से कटता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.